Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो आज हम डिस्कस करेंगे ह्यूमन रिप्रोडक्शन का जितना भी एमसीक्यू है जो नीट और बोर्ड के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा, यानी कि वन टू फिफ्टीन क्वेश्चन जो है इससे पहले हम पार्ट वन में किए थे और पार्ट टू में जो है फिफ्टीन के बाद सिक्सटीन से लेकर थर्टी फाइव तक डिस्कस करेंगे। और आपको क्या करना है कि वीडियो को लाइक करना है और कमेंट्स में जो भी आपको लगे वो कर देना है, ठीक है। आप लोग लाइक नहीं करते हैं, कमेंट भी नहीं करते हैं, इससे वीडियो का रीच नहीं होता है। आप अगर लाइक कर देंगे एक या कमेंट कर देंगे तो उससे क्या होगा, वीडियो थोड़ा वायरल हो जाएगा। फिफ्टीन क्वेश्चन जो है पार्ट वन में कराए थे और फिफ्टीन के बाद जो है पार्ट टू वाला क्वेश्चन जो आज देखते हैं। एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो इसके लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे इसका पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं क्या कह रहा है कि the hormone which peak during ovulation. Ovulation के दौरान कौन सा हार्मोन जो है पीक लेवल पे रहता है, मतलब सबसे ज़्यादा रहता है, तो रहेगा वो L H, luteinizing hormone. Luteinizing hormone ही ओवुलेशन कराता है, तो राइट आंसर टू हो जाएगा आपका। नेक्स्ट देखो कि milk inhibitory peptide work antagonistic to, जो मिल्क इनहिबिटरी पेप्टाइड है वो किसके एंटागोनिस्टिक काम करता है, तो आपका प्रोलेक्टिन के एंटागोनिस्टिक, क्योंकि प्रोलेक्टिन भी क्या होता है, मिल्क सेक्रेट, मिल्क का फॉर्मेशन कराने वाला हार्मोन होता है, ठीक है। तो आंसर हो गया आपका थ्री। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन है कि which one of the following is not the function of Sertoli cell. इनमें से कौन सा फंक्शन जो है सर्टोली सेल का नहीं है, सर्टोली सेल का फंक्शन नहीं है, यही पूछ रहा है आपको। तो देखिए ऑप्शन, ऑप्शन है absorb cytoplasm being shed by developing spermatozoa, ये तो है भाई साहब। नेक्स्ट देखो release of anti Mullerian factor, ये भी है। रिलीज एंड्रोजन डिग्रेडिंग प्रोटीन, नहीं, ये सर्टोली सेल का काम नहीं है, जबकि वो एंड्रोजन का सेक्रेशन करता है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, थ्री नंबर।
चलिए, यानी एट्टीन का थ्री हो गया। नेक्स्ट देखा जाए क्वेश्चन है कि male urethra is present within corpus cavernosa, corpus spongiosum, tunica albuginea या Testis. तो आपका आंसर क्या होगा कि मेल Urethra जो होता है कॉर्पस स्पॉन्जियोसम के बीच में होता है। जैसे ये अगर मान ले आपका Penis है, ट्रांसवर्स सेक्शन दिखाया जाए तो इस साइड में होगा कॉर्पस कवर्नोसा होता है इस तरह से, और बीच में होता है क्या, कॉर्पस स्पॉन्जियोसम, यहीं पे होता है Urethra. तो आपका आंसर टू हो जाएगा। नेक्स्ट देखा जाए question number twenty, which of the following is incorrect statement. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? करेक्ट नहीं पूछ रहा है, इनकरेक्ट पूछ रहा है, यानी कि चार में से तीन सही होगा, एक जो गलत है उसी को चूज करना है। पहला ऑप्शन है बोथ स्पर्मेटोगोनिया और ऊगोनिया आर डिप्लॉयड, बिल्कुल सही बात है। Oestrogen produce by corpus luteum leading to further proliferation endometrium, बिल्कुल ये भी सही बात है। Spermatid and polar body are haploid, both haploid, हाँ ये भी सही है। तो यानी कि A B C one two three सही है, तो फोर तो अपने आप गलत हो जाएगा, फिर भी पढ़ के देखा जाए एक बार। Primary oocyte and secondary oocyte are both are diploid, नहीं, प्राइमरी oocyte डिप्लॉयड होता है जबकि सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट जो होता है ये हैप्लॉइड होता है, तो यही स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, तो आंसर आपका फोर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या कह रहा है कि which hormone show two peak in one menstrual cycle, यानी में इनमें से कौन सा हार्मोन है जो दो पीक शो करता है Menstrual cycle में? तो आपका राइट आंसर है एस्ट्रोजन। जब आप उसका ग्राफ देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो राइट आंसर आपका क्या हो गया, एस्ट्रोजन, थ्री नंबर। नेक्स्ट देखा जाए क्वेश्चन है कि androgen binding protein A B P, androgen binding protein, ठीक है, क्या है? देखिए क्या कह रहा है, secreted by interstitial cell of testis, नहीं। दूसरा है कि concentrate the testosterone within the seminiferous tubule, बिल्कुल सही बात है, राइट आंसर टू हो जाएगा आपका। वो क्या करता है, कंसंट्रेट करता है, जमा कर देता है एक जगह, कंसंट्रेट कर देता है टेस्टोस्टेरोन को, कहाँ पे, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में। ये कहाँ होता है, तो Testis में होता है। आंसर हो जाएगा आपका टू।
बाकी पढ़ने का कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि which one is correct with respect to spermatogenesis in human male, यानी ह्यूमन मेल के रिस्पेक्ट में देखा जाए कि Spermatogenesis के रिगार्डिंग कौन सा सही है स्टेटमेंट। पहला statement meiosis one occurs in primary spermatocyte, बिल्कुल सही बात है, मियोसिस वन प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में होता है, तो ये तो सही है। दूसरा देखो meiosis one occurs in secondary spermatocyte, नहीं, इसमें मियोसिस टू होता है। Meiosis one take place in spermatid, नहीं, गलत बात है। Meiosis two occurs in spermatid, नहीं, मियोसिस टू होता है प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में तो बनता है सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा क्या, दो नंबर, सॉरी एक नंबर होगा, दो नंबर गलत है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है Bartholin gland in female correspond to gland of male, यानी कि मेल के कॉरेस्पॉन्ड जो है इन फीमेल में जो बर्थोलिन ग्लैंड है वो किसके इक्विवेलेंट है मेल में, तो मेल में होता है कॉपर्स ग्लैंड, जिसका नाम दूसरा है बल्ब यूरेथ्रल ग्लैंड। ठीक है, ये मेल और फीमेल में ये एक, एक तरह से कहा जाए तो दोनों लगभग सेम है। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो गया आपका, वन नंबर। ठीक है, एक नंबर सही है, चौबीस का एक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो कि which of the following is incorrect statement for corpus luteum. Corpus luteum के रेस्पेक्ट में कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन देखा जाए कि चेंज इनटू कॉर्पस अल्बिकन्स, सही बात है, कॉर्पस लूटियम कॉर्पस अल्बिकन्स में चेंज हो जाता है। दिस दूसरा सेक्रेट एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन करता है भाई, सिंपल बात है। परसिस्ट थ्रू आउट द प्रेगनेंसी बिल्कुल रहता है। Persist till the placenta fully develop यानी कि फंक्शनल नहीं, यही गलत है आपका, तो आंसर यही हो जाएगा आपका फोर नंबर। ठीक है, ट्वेंटी सिक्स देखा जाए, ट्वेंटी सिक्स का क्या बोल रहा है कि if both ovary of a lady in is are removed in fourth month of pregnancy, अगर चौथ चार चौथे मंथ में प्रेगनेंसी का दोनों Ovary को काट के मतलब रिमूव कर दिया जाए सर्जिकली तो क्या होगा। तो आप आंसर देखिए, embryo will develop normally till the birth, क्यों नहीं नॉर्मल डेवलप होगा, उससे Ovary से क्या लेना देना है, तो ये तो सही है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या कह रहा है कि absorption will occurs after some times, इससे क्या मतलब है भाई, एम्ब्रियो एब्जॉर्प्शन एबॉर्शन की बात कर रहे हैं, एबॉर्शन, एबॉर्शन नहीं होगा भाई, ये तो गलत है। एम्ब्रियो विल बी डिफेक्टिव, नहीं। Normal development of foetus will proceed, normal development of foetus will proceed, और embryo will develop normally until the birth. तो आपका राइट आंसर हो जाएगा वन नंबर।
ठीक है, नेक्स्ट देखो 27 को देखा जाए कि what is correct about the amount of total gonadotropin activity in the normal pregnant women. ठीक है, तो यहाँ पे देखा जाए पहला ऑप्शन क्या कर रहा है कि high level of circulating H C G human chorionic gonadotropin to stimulate the synthesis of estrogen and progesterone of from the corpus luteum. यही ऑप्शन तो सही है भाई। ठीक है, तो आंसर यही हो जाएगा, एक नंबर सही है। नेक्स्ट देखा जाए कि fetal ejection reflex in human female is induced by, यानी कि फुल्ली डेवलप फ्यूटस जो होता है वो डिलीवरी के लिए रेडी हो जाता है, तो उस टाइम क्या होता है, लेबर पेन स्टार्ट हो जाता है, उसे हम लोग बोलते हैं फेटल इजेक्शन रिफ्लेक्स बोलते हैं। तो इसके रिगार्डिंग कौन सा ऑप्शन सही है, पहला देखा जाए ऑप्शन है release of oxytocin from pituitary. हाँ, पिट्यूटरी ग्लैंड से ऑक्सीटोसिन का रिलीज होगा तो क्या होगा, वो कंसंट्रेट मतलब जो स्मूथ मसल्स है उसको क्या कॉन्ट्रैक्ट करेगा। दूसरा fully develop foetus of placenta, यहाँ पूछ रहा है कि fetal rejection fetal ejection reflex in human fill in, हाँ कौन कराता है ये, अच्छा अच्छा, तो इसका आंसर हो जाएगा fully develop foetus and placenta, answer two हो जाएगा, आंसर टू हो जाएगा। नेक्स्ट देखो कि the ratio of maternal and fetal blood flowing through the umbilical cord of mammalian mammalian embryo is, तो फेटल ब्लड कितना होगा और मैटरनल ब्लड कितना होगा उसका रेशियो पूछ रहा है अम्बिलिकल में, अम्बिलिकल कॉर्ड में जो फ्लो करता है। तो अम्बिलिकल कॉर्ड में जो होता है नॉर्मली जो है हंड्रेड परसेंट फेटल ब्लड होता है, मटरनल ब्लड नहीं होता है यहाँ पे, प्लासेंटा उसको सेपरेट करके रखता है। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा आपका एक नंबर सही हो जाएगा। क्वेश्चन है the first movement of foetus and appearance of hair on the head are usually observe during which month of pregnancy. तो फिफ्थ मंथ में होता है, एनसीईआरटी का लाइन है, आंसर हो जाएगा आपका वन। नेक्स्ट देखो, select the correct statement with respect to human development. Human development के रिस्पेक्ट में कौन सा स्टेटमेंट सही है? पहला ऑप्शन ट्रोफोब्लास्ट फॉर्म एम्ब्रियो, नहीं। दूसरा है हाइपोब्लास्ट फॉर्म एम्ब्रियो, नहीं। Trophoblast layer is not form in case of human, गलत बात है, बनता है भाई। दूसरा inner cell mass get differentiated into embryo, सही बात है, इंडोडर्म मेसोडर्म एक्टोडर्म में आता है। आंसर हो जाएगा आपका फोर।
नेक्स्ट देखा जाए, select the true statement with respect to morula of human. ठीक है, तो ऑप्शन देखा जाए क्या कह रहा है, ह्यूमन मोरुला के रिस्पेक्ट में कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला देखो, it has far less cytoplasm as well as less DNA in an uncleaved zygote, नहीं। दूसरा है it has more or less equal quantity of cytoplasm and DNA as in uncleaved zygote, more or less, नहीं, ये भी गलत है, ये भी गलत है। नेक्स्ट देखो तो it has more cytoplasm and more DNA than the uncleaved, नहीं। It is, it has almost equal quantity of cytoplasm as in uncleaved zygote but much more DNA, ये सही है। तो आंसर आपका फोर हो जाएगा, यानी कि ट्वेंटी थर्टी टू का हो जाएगा आंसर फोर। ठीक है, नेक्स्ट देखो तो क्वेश्चन है कि one difference between the blastula and gastrula stage of development, यानी कि ब्लास्टुला स्टेज और गैस्ट्रुला स्टेज में जो जो डेवलपमेंट होता है, मतलब गैस्ट्रुला ब्लास्टुला में कन्वर्ट होता है, ठीक है, उसमें एक डिफरेंस बताना है कि दोनों में क्या डिफरेंस होता है। ठीक है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा blastula cell are more differentiated than gastrula, नहीं। Next, there are many more cell in blastula, नहीं, ये गलत है। नेक्स्ट देखो, blastula is solid but gastrula is hollow, उल्टा हो गया। ठीक है, there is an opening called blastopore in the blastula gastrula which is lacking in gastrula, सही बात है, गैस्ट्रुला में नहीं होता, ब्लास्टुला में ब्लास्टोपोर होता है। ठीक है, आंसर हो गया आपका फोर। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन है what is true for process of fertilization in human. ठीक है, only one sperm reach the egg and enter into it, the entry of sperm activate the egg for completing the meiosis, completing the meiosis, सही बात है, ये आंसर टू हो जाएगा आपका, आंसर टू हो जाएगा। ठीक है, next, select the correct statement with respect to the cortical cortical reaction. It is the fusion of egg cortex with the हाँ egg plasma membrane with allow the sperm to enter. Question है कि select the correct statement with respect to cortical reaction. अच्छा हाँ, तो इट इज द पहला option, it is the fusion of egg cortex with the egg plasma membrane which allow the sperm to enter, नहीं। Next, it is the entry of calcium ion into egg with initiate the development, नहीं। It is the Depolarization of plasma membrane after sperm entry which help the block of plasma polyspermy. नहीं नहीं नहीं, it is the release of cortical granule after sperm entry with convert the vitelline membrane into fertilize fertilization membrane which block the polyspermy. ये सही है भाई, आंसर फोर सही है। इसी तरह से है थर्टी फाइव क्वेश्चन हम डिस्कस कर लिए हैं। पार्ट वन में वन टू फिफ्टीन क्वेश्चन है और पार्ट टू में जो है फिफ्टीन के बाद ये सारा क्वेश्चन है। ये सारे के सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Thank you.